Five, four, three, two, one. परम पूज्य गुरुदेव ने इसी चिंतन को ध्यान में रखकर गायत्री परिवार के उद्देश्य के रूप में मनुष्य के भावनात्मक नवनिर्माण का लक्ष्य रखा था। मनुष्य की भावनाएँ यदि उत्कर्ष की दिशा में बढ़ चलें तो उसका व्यक्तित्व उज्जवल और अनुकरणीय बन जाता है। उत्कृष्ट चिंतन हर घड़ी इसी प्रयास में लगा रहता है कि किस प्रकार उसके गुण, कर्म, स्वभाव का स्तर श्रेष्ठतम बनाया जाए ताकि विश्व कल्याण का पथ प्रशस्त हो सके। विश्व के कल्याण के मूल में प्राणीमात्र के प्रति करुणा, संवेदना ही तो केंद्रीय तत्व मानी जा सकती है। युग परिवर्तन के लिए जिस पूंजी की सबसे पहले व सबसे ज़्यादा आवश्यकता है, वह भावना ही है। दूसरों में यह सद्भावना जगाना भी हमारा कर्तव्य बन जाता है। पशु पक्षियों पर जो लोग अत्याचार करते हैं, उन्हें सतपथ दिखाने की महान ज़िम्मेदारी यदि गायत्री परिवार के भावनाशील परिजन नहीं उठाएँगे तो कौन उठाएगा? जिस तरह पूरे भारत भर में अपने परिजनों द्वारा गौशालाओं की स्थापना द्वारा गोवंश का संरक्षण संवर्धन किया जा रहा है तो वैसा ही एक करुणामय कदम अन्य निरीह प्राणियों की सुरक्षा के दायित्व को उठाने का भी बन जाता है। जहां जहां गायत्री परिवार की गौशालाएँ चल रही हैं, यदि उन्हीं के साथ ऐसे कष्ट पा रहे पशु पक्षियों, प्राणियों की सेवा के लिए एक छोटा सा स्थान ढूंढ लिया जाए तो यह एक भटकी हुई मानवता के लिए सशक्त प्रेरणा स्रोत का कार्य कर सकता है। महापुरुष सतपथ पर स्वयं चलकर ही दूसरों के लिए उदाहरण प्रस्तुत करते हैं।
गायत्री परिवार के प्रत्येक कार्यकर्ता द्वारा ऐसा उदाहरण प्रस्तुत कर पाना सहजता से संभव है। गली मोहल्लों में भटकते आवारा पशु हों या पैशाचिक प्रवृत्ति के मनुष्यों से पीड़ित प्राणी, इन सब में ईश्वर के अंश को देखते हुए हम में से प्रत्येक व्यक्ति उनकी सेवा सुरक्षा के सामान्य कदमों को उठा सकता है और समूची मानवता के लिए अनुकरणीय उदाहरण प्रस्तुत कर सकता है। सूक्त वचन है कि मनुष्य को प्रतिदिन अपने आचरण का निरीक्षण करना चाहिए कि क्या मेरे आचरण पशुओं के समान हैं या सत्पुरुषों के समान। जो लोग दुर्जनों की तरह से व्यवहार कर रहे हैं एवं प्राणी मात्र को संताप देते दिखाई पड़ते हैं, उन्हें स्वयं से इसी प्रश्न को पूछने की आवश्यकता है। पशु तो मरकर भी अपना चर्म किसी उत्पाद को बनाने में लगा जाते हैं और हम विधाता के राजकुमार कहलाने पर भी जीवित पशुओं का चर्म छीनते दिखाई पड़ते हों तो मानवता के स्तंभ डगमगाते नजर आते हैं।